बिर्जू अपनी पत्नी के साथ महाकाल के दर्शन करने निकला होता है. आगे जाने पर दीखता है कि आगे रास्ता नहीं, एक बड़ी सी खाई है. दोनों भगवान से प्रार्थना करते हैं, तभी आगे से एक बड़ा साप रेंगते रेंगते आता है. दोनों उसे बताते है कि पीछे एक चुडेल आ रही है और आगे हमें शिवजी के दर्शन करने जाना है तभी वो साप उनकी मदद करने के लिए राजी होकर पुल की तरह जुग जाता है दोनों पती पत्मी उसके उपर चड़ जाते हैं और धीरे धीरे चलते चलते उस साप के उपर से लावा की नदी को पार करते हैं थोड़ी ही देर में वहां चुडेल आती है और साप से आगे जाने के लिए रास्ता देने को कहती है साप मना करता है तब चुडेल गुसे में आ थोड़ी ही देर में वो जलकर मर जाती है